Hello dear student, welcome in IIB content short. आज हम लोग एनएलएम पढ़ना सीखना शुरू करेंगे। आप कॉपी और पेन नोटबुक लेके बैठ जाइए और सब कुछ आप लिखते रहिएगा और आज जो पढ़ा जाए उसको आज ही आप रिकॉल कर लीजिएगा। चलिए अब इस चैप्टर की जो शुरुआत होती है उसमें सबसे पहली चीज़ है फोर्स, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मार्क्स वाइज भी इसका वेटेज है और हमारे फिजिक्स में बहुत सारे चैप्टर हैं जिनमें इन कंसेप्ट का जम के यूज है। तो बिल्कुल ध्यान से सुनते रहिएगा और लेक्चर पूरा पढ़ने के बाद आप काफ़ी कंफर्ट फील करेंगे इस टॉपिक को लेके। अब सबसे पहले जो फोर्स है, जिस चीज़ के बारे में हमें पता होना चाहिए इस चैप्टर को सीखने के लिए, तो फोर्स क्या होता है? The push and pull is called force. The push and pull is called force, is called force. मतलब अगर कहीं पे पुल एंड पुश हो रहा है तो हम उसको फोर्स बोल सकते हैं। अब ये आपके द्वारा भी हो सकता है और किसी और के द्वारा भी हो सकता है। तो जहां पे पुश एंड पुल होगा उसको हम फोर्स कहेंगे। Then अगर हम इसके यूनिट की बात करें तो यहाँ पे अगर हम अगली बात इसके यूनिट की करें तो इसकी जो यूनिट है, एक है हमारी एमकेएस यूनिट और दूसरी है हमारी सीजीएस यूनिट। दोस्तों अच्छे से सुनते रहिएगा, बिल्कुल ही पूरा चैप्टर पकड़ में आएगा। अब देखिए एमकेएस यूनिट जो है इसकी न्यूटन है, जिसको हम कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं, और जो सीजीएस यूनिट है वो डायन है, राइट। तो सीजीएस यूनिट क्या है फोर्स की? डायन है। जैसे मास की एमकेएस यूनिट दोस्तों किलोग्राम है और सीजीएस यूनिट ग्राम है, लेंथ की एमकेएस यूनिट मीटर है और सीजीएस यूनिट सेंटीमीटर है, वैसे ही फोर्स की जो एमकेएस यूनिट है वो न्यूटन है और सीजीएस यूनिट डायन है। अब इनमें आपस में जो रिलेशन है वो ये है कि वन न्यूटन में टेन की पावर फाइव डायन होते हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए इसको कैसे रिलेट करें हम, <clears throat> तो जैसे वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, अगर हम लेंथ के एमकेएस सीजीएस में रिलेशन की बात करें, मास में अगर बात करें तो एक केजी में हंड्रेड ग्राम होता है। ठीक वैसे ही दोस्तों इसके जो एमकेएस और सीजीएस यूनिट है उनमें ये रिलेशन है। इसकी एक प्रैक्टिकल यूनिट होती है जो जम के यूज होती है, प्रैक्टिकल यूनिट। अभी जो प्रैक्टिकल यूनिट है वो है किलो वेट, उसको हम लोग लिखते हैं ऐसे किलो वेट। अब ये जो किलो वेट है इसका क्या मीनिंग है, इसमें कितने न्यूटन होते हैं? तो हमारा वन किलो वेट वन किलो वेट 9.8 न्यूटन के इक्वल होता है। इसको और थोड़ा अगर समझना चाहें तो इसमें हम समझ सकते हैं, जैसे मैं आपसे बोले फाइव किलो वेट, तो फाइव किलो वेट का मतलब है आप फाइव इंटू नाइन पॉइंट एट कर दीजिए आगे न्यूटन। मतलब ये जो स्मॉल जी की वैल्यू होती है उससे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। अब स्मॉल जी की जो वैल्यू है वो नाइन पॉइंट एट वन के आसपास है, रफ टर्म में इसको टेन भी लिख सकते हैं। मतलब हो सकता है आपको कहीं पे या क्वेश्चन में अगर लिखा है कि जी की वैल्यू टेन कंसीडर करनी है और वहां पे फोर्स दिया है फाइव किलो वेट, देन आप फाइव इंटू टेन उसको टेन न्यूटन कंसीडर कर सकते हैं। तो इसको अच्छे आप लिख लीजिए कॉपी में। और इसके बाद नेक्स्ट अगर हम फोर्स की बात करें तो ये जो फोर्स है, force is a vector quantity. क्या कहा दोस्तों हमने? Force is a vector quantity, force is a vector quantity. अगर फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा, डायरेक्शन भी होगा, मतलब दोनों चीजों, क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है। क्योंकि जनरली अब जैसे देखो कुछ आप एक्सेप्शन छोड़ दीजिए, जैसे मान लीजिए अगर हम इलेक्ट्रिक करंट की बात करें तो है तो स्केलर, उसके पास मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों होता है, बट वो स्केलर है, लेकिन अभी हम वहां नहीं जाएंगे। मेन तो ये है कि अगर कोई क्वांटिटी वेक्टर है तो उसके पास क्या होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगा। तो फोर्स के पास भी मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन है। अच्छा, सो इट है, सो इट हैव, इसको राइट डाउन कर लेंगे, so it have magnitude, so it have magnitude and direction. मतलब जब भी हमें फोर्स को रिप्रेजेंट करना होगा तो हमेशा कितना फोर्स लग रहा है वो बताना होगा और किस डायरेक्शन में लग रहा है ये बताना होगा। अब देखिए, अब जो हम आगे चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे, इसमें फोर्स को समझने के बाद उसकी यूनिट को हमने समझा, उसके सी जी एस एम के एस में रिलेशन हमने देखा, देन हमने इसकी एक प्रैक्टिकल यूनिट भी देखी। उसके बाद अगर ये वेक्टर क्वांटिटी है तो धीरे धीरे आपको महसूस होने लगा होगा कि फोर्स को न्यूमेरिकली डील करने के लिए दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जिसको आपको निकालना आना चाहिए, समझना आना चाहिए। वो क्या है, एक हमारे फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना है, देन हमारे फोर्स की डायरेक्शन किधर है। अब ये जो हम चैप्टर सीखेंगे आगे, इसमें क्या करेंगे, अब हम लोग फोर्स के जितने हमारे चैप्टर में फोर्स हैं, एनएलएम और फ्रिक्शन मिक्स करके जो टोटल है, इसमें जितने भी फोर्स हैं, पहले हम डायरेक्शन सीखेंगे आज के लेक्चर में और नेक्स्ट क्लास में हम उनका मैग्नीट्यूड निकालना सीखेंगे। इस तरह से हम पूरा जो कंबाइन जो इसका कंसेप्ट है फोर्स का, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन का, उसको सीख जाएंगे। तो चलिए, अब जो क्लासिफिकेशन ऑफ फोर्स है, अब आगे तो classification of force, classification of force, classification of force, ये क्या है, फोर्स को क्लासिफाई कैसे किया गया? तो यहाँ जो हम क्लासिफाई कर रहे हैं फोर्स को, वो कॉन्टैक्ट एंड नॉन कॉन्टैक्ट के बेस पे कर रहे हैं। मतलब दोस्तों कि अगर कोई फोर्स लग रहा है तो फोर्स टच होने के कारण लग रहा है या बिना टच लग रहा है, इसको बेस लेके यहाँ पे हम लोग फोर्स का ग्रुप बना रहे हैं। तो यहाँ पे एक ग्रुप बनेगा कॉन्टैक्ट फोर्स का। कौन सा फोर्स? Contact force. देन दूसरा ग्रुप बनेगा दोस्तों non contact force, non contact force. तो एक ग्रुप क्या बनेगा दोस्तों? कॉन्टैक्ट फोर्स का, और एक ग्रुप बनेगा नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स का। अब कॉन्टैक्ट फोर्स में क्या है, यहां पे सबसे पहले हम लोग नॉर्मल के बारे में सीखेंगे। किसके बारे में सीखेंगे दोस्तों? नॉर्मल के बारे में। जैसा कि अभी हम लोगों ने डिसाइड किया कि पहले हम लोग सारे फोर्सेस की डायरेक्शन को लेके कंसेप्ट अपना स्ट्रॉन्ग करेंगे, देन हम लोग सारे फोर्सेस का मैग्नीट्यूड निकालना कैलकुलेट करना सीखेंगे बाय इक्वेशन, कैसे इक्वेशन को यूज करके मैग्नीट्यूड निकालना। तो सबसे पहले हम नॉर्मल की डायरेक्शन सीखेंगे। जिस सीक्वेंस में हम लोग लिख रहे हैं इसी सीक्वेंस में हम चीजों को भी सीखेंगे। सेकेंड है हमारा टेंशन। टेंशन एक फोर्स कौन लगाता है, कब लगाता है, कितना लगाता है, ये सब कुछ देखेंगे। देन है हमारा स्प्रिंग फोर्स। कौन सा फोर्स है? स्प्रिंग फोर्स है। यह है स्प्रिंग फोर्स। और इसके बाद हमारा आता है सबसे लास्ट में जो यहाँ हम सीखेंगे फ्रिक्शन है तो सबसे लास्ट में, लेकिन ऐसा नहीं कि इसका वेटेज कम है, इसका भी अच्छा खासा वेटेज है। अब अगर हम नॉन कॉन्टैक्ट में आके बात करें तो यहाँ जो एक फोर्स है हमारे सिलेबस की ओर, ये है एक ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल फोर्स। अच्छा, ग्रेविटेशनल फोर्स है क्योंकि दो मासेस अगर एक दूसरे पे फोर्स लगाते हैं तो दोस्तों उसके लिए कांटेक्ट होना जरूरी नहीं है, बिना टच के फोर्स लगते हैं मित्रों। अब यहाँ पे सेकंड है electromagnetic force, electromagnetic force, electromagnetic force. अच्छा, अब ये जो ग्रुप बन गया हमारा, अब हम एक एक करके सारे फोर्सेस के बारे में सीखेंगे, उनके डायरेक्शन के बारे में आज सीखेंगे। और आज का लेक्चर करने के बाद आप बिल्कुल कंफर्ट होंगे इनकी डायरेक्शन को लेके। एक, एक तो इनका ओरिजिन, मतलब कब नॉर्मल होगा, कब टेंशन होगा, कब स्प्रिंग फोर्स होगा, ये आप तुरंत पहचान जाएंगे। और किस तरफ होगा ये हम पहचान जाएंगे, किस तरफ होगा मीन्स डायरेक्शन को लेके हम लोग आज क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए अब हम लोग सबसे पहले नॉर्मल के बारे में यहाँ सीखते हैं। अब ये जो नॉर्मल फोर्स है, अब नॉर्मल फोर्स, ये आपने सबसे पहले नॉर्मल फोर्स, अब ये जो नॉर्मल फोर्स है, पहले समझते ही क्या है। तो जैसा कि हम लोगों ने जो क्लासिफिकेशन ऑफ फोर्स किया था, उसमें दोस्तों ये नॉर्मल फोर्स हमारे किस ग्रुप में आया था? कॉन्टैक्ट ग्रुप में आया था। अगर कॉन्टैक्ट ग्रुप में आया था दैट मीन्स ये टच से लगता है। It is a contact force. वहीं से शुरू करते हैं इसके बारे में। It is a contact force, contact force which is perpendicular, which is perpendicular to the contact point, perpendicular to the contact point. मतलब जिस पॉइंट पे कांटेक्ट है उस पॉइंट से हमेशा परपेंडिकुलर लगता है और ऐसे लगता है कि जैसे बॉडी को कंप्रेस करना चाहता है। As such that, as such that it try to, it try to compress the body, it try to compress the body. मतलब ये हमेशा ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, इसकी डायरेक्शन हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से परपेंडिकुलर होगी और ऐसे होगी जैसे बॉडी को कंप्रेस करना चाहता है। ये तो ही इसकी ऑफिशियल बात। अगर अगर हम इसको समझें डेली लाइफ में, हमको कैसे पता चलेगा कहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्स लग रहा है, सॉरी नॉर्मल फोर्स लग रहा है। तो इसकी बात है, जैसे अगर हम कहीं, ये बेसिकली प्रेसिंग वाला फोर्स है, जब हम किसी चीज़ को पकड़ के प्रेस करते हैं, टच करके, जैसे हमारे हाथ में पेंसिल है, अगर आप सोचिए इसको जैसे हमने पकड़ा तो ऐसे पकड़ के ऐसे प्रेस करते हैं ना, तो इसको हम रफ टफ लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि ये प्रेसिंग वाला फोर्स है। जैसे अभी हम क्या है, अपने हाथ को क्या कर रहे हैं, इससे प्रेस कर रहे हैं, या बोर्ड पे हम ऐसे करके क्या कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं। तो डेली लाइफ में हम जो ये प्रेसिंग वाला फोर्स देखते हैं, ड्यू टू प्रेसिंग जो लग रहा है, उसी फोर्स को हम यहाँ पे नॉर्मल समझते हैं अपने सिलेबस में। अच्छा, इसके लिए एक बात और है कि नॉर्मल लगने के लिए, मतलब प्रेसिंग होने के लिए केवल कॉन्टैक्ट होना जरूरी नहीं है, कॉन्टैक्ट के साथ साथ प्रेस भी करना जरूरी है। जैसे अगर आप हमारे बगल में आके बिल्कुल खड़े हो गए, तो खड़े हमारे बगल में आके खड़े हो गए, हमसे आपका टच है, तो छूने से नहीं लगेगा। छूना तो ठीक है, कंपलसरी है, बिना छुए नहीं लगेगा, लेकिन छूने के साथ साथ दबाना भी पड़ेगा आपको दोस्तों। मतलब ये वो वाला प्रेसिंग फोर्स है जो टच, इसमें क्या करना होगा आपको, बॉडी को टच करना होगा और टच के साथ साथ आपको दबाना भी पड़ेगा, तब नॉर्मल लगेगा। बोर्ड को ऐसे टच करने से नहीं होगा, बोर्ड को, बोर्ड को जो हम प्रेस करेंगे तब नॉर्मल आएगा। चलिए, अब आपने इसको अच्छे से समझा होगा। अब इस पे जितने क्वेश्चन होते हैं उनको एक एक करके हम लोग करना शुरू करते हैं।
अब देखिए, अगर हम सबसे पहले बात करें अपने सिलेबस वाइज, तो मान लीजिए ये एक सरफेस है। अब यहाँ पे ये ग्राउंड है, ग्राउंड में हमने घास लगा दी। अब यहाँ पे एक ब्लॉक रखा है। अब हमको पता करना है कि ये जो ब्लॉक है इस पे किधर नॉर्मल आएगा, कितना नॉर्मल आएगा, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में मैग्नीट्यूड निकालना सीखेंगे। आज हम लोग नॉर्मल की डायरेक्शन निकालना सीखेंगे दोस्तों। अब आप देखिए तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो ब्लॉक है और हमको पता है एक ऑफिशियल डेफिनेशन हमको पता ही है, बाकी हमको पता है कि ये क्या होता है, प्रेसिंग वाला फोर्स है। तो यहाँ आप सोचिए कि जैसे ब्लॉक है ये ग्राउंड को किधर प्रेस कर रहा होगा, बहुत सिंपल सा आंसर है, डाउनवर्ड प्रेस कर रहा होगा। नॉर्मल को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग एन से। अब यहाँ पे अगर ये ग्राउंड को नीचे प्रेस कर रहा है तो ग्राउंड ब्लॉक पे किधर फोर्स लगा रहा होगा, ऊपर। और यहाँ एक सिंबल चलता है कि आप जिस पे फोर्स पता कर रहे हैं तो यहाँ आप ग्राउंड लिखिए ड्यू टू ब्लॉक। मतलब अगर हमने यहाँ लिखा एफ ए बी तो इसका मीनिंग क्या होता है, जो पहले लिखा है दोस्तों उसका मीनिंग होता है ऑन। मतलब एफ ए बी, ए पहले लिखा है तो ए पे लगेगा फोर्स, और किसके द्वारा लगेगा, तो आंसर है बी के द्वारा लगेगा। तो हमेशा फोर्स क्या होता है, एक बॉडी दूसरे बॉडी पे लगाती है, कोई बॉडी खुद ही से खुद ही पे फोर्स लगा के उसका इफेक्ट नहीं देख सकते हैं मित्रों। तो इसलिए तो ये रिप्रेजेंट करना और अच्छा हो जाता है, इससे और क्रिस्टल क्लियर हो जाता है कौन सा नॉर्मल है, मतलब किस पे लगने वाला नॉर्मल। तो ग्राउंड पे दोस्तों किधर लग रहा है, नीचे लग रहा है, और ग्राउंड के द्वारा ब्लॉक पे किधर लग रहा है, ऊपर। तो यहाँ पे जो हम नॉर्मल लिखेंगे ये ब्लॉक पे लिखेंगे और ड्यू टू ग्राउंड। जैसे पहले ब्लॉक बी लिखा है तो ब्लॉक है, तो लग किस पे रहा है दोस्तों, ब्लॉक पे लग रहा है, और लगा कौन रहा है दोस्तों, ग्राउंड लगा रहा है। तो इस तरह से हमने नॉर्मल समझ लिया, और हमको पता है कॉन्टैक्ट पॉइंट से किधर होता है, परपेंडिकुलर, वो भी कंडीशन हमको यहाँ दिख रही है। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की हम बात करें नॉर्मल पे ही, तो मान लीजिए हमने क्या किया, यहाँ पे ये हमने एक वॉल बनाई। क्या बनाई दोस्तों, हमने एक वॉल बनाई। अब ये जो वॉल हमने यहाँ बनाई, इस पे यहाँ पे एक रॉड रख देते हैं, और हमारे रॉड के पास मास है। मतलब हमारी रॉड क्या नहीं है, मासलेस रॉड नहीं है, हमारी रॉड के पास क्या है दोस्तों, मास है। अगर हमारी रॉड के पास मास है तो अब आप सोचिए ये हमारा नीचे फ्लोर है, देन यहाँ हमारा, हमारी वॉल है। अब आप थोड़ा सोचिए, ये कॉन्टैक्ट पॉइंट्स, यहाँ पर कॉन्टैक्ट है, अगर टच है, मास है, तो डन है कि प्रेसिंग तो होगी ही होगी। रॉड के पास अगर मास है तो फ्लोर को प्रेस करेगा, और हमको वैसे भी पता है कॉन्टैक्ट पॉइंट से परपेंडिकुलर होता है। तो ये ग्राउंड को किधर प्रेस करेगा दोस्तों, तो ग्राउंड को ये प्रेस करेगा नीचे की तरफ। तो अगर ये ग्राउंड को नीचे प्रेस करेगा तो यहाँ ग्राउंड लिखेंगे, देन रॉड लिखेंगे। मतलब लग किस पे रहा है दोस्तों, तो आंसर है ग्राउंड पे लग रहा है रॉड के द्वारा। और दूसरा जहां जहां टच है वहीं वहीं से आएगा, तो यहाँ पे क्या है, किस पे लग रहा है, रॉड पे, ड्यू टू ग्राउंड लग रहा है, ऐसे दिखा सकते हो।
अगर हम अनदर कहाँ पे टच है, तो रॉड का हमारा टच है वॉल से। वॉल को किधर प्रेस कर रहा होगा, थोड़ा भी दिक्कत हो तो आप समझिएगा जो कांटेक्ट पॉइंट है, यहाँ हमको ये सरफेस दिख रही है, उसी सरफेस पर कांटेक्ट पॉइंट है, तो उससे हमेशा परपेंडिकुलर होगा। अब यहाँ पे अगर परपेंडिकुलर होगा देन हम यहाँ एकदम क्लियर हैं कि इस पे नॉर्मल इधर लग रहा होगा, ये वॉल पे लग रहा होगा ड्यू टू रॉड, और यहाँ पे क्योंकि एक्शन रिएक्शन पेयर होगा तो इधर किस पे लग रहा होगा, रॉड पे ड्यू टू वॉल लग रहा होगा। तो इस तरह से हमने यहाँ देखा। अब और क्वेश्चन करते हैं, आप भी जैसे हम क्वेश्चन करते जा रहे हैं दोस्तों, तो आप भी क्या करिए, हमने डायग्राम बनाया, थोड़ा वीडियो को रोक के एक बार आप सोचिए नॉर्मल किधर आएगा, और उसके बाद दिन देखिए हमने किधर नॉर्मल की डायरेक्शन दी। अब यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पे मान लीजिए ये है हमारी वॉल, और ये वॉल के बगल में ये है हमारा फ्लोर, और यहाँ पे क्या किया हमने, एक ब्लॉक रखा। ब्लॉक के पास मास है, यहाँ पीछे भी जितना हम लोग पढ़ रहे थे हर ब्लॉक के पास मास था, जो एक सिंगल ब्लॉक रखे थे। यहाँ पे क्या किया, मान लीजिए हमने अपने द्वारा एक फोर्स लगा के रखा है। अब हमको पता है कि ये जो है वॉल को तोड़ के इधर तो जाएगा नहीं, क्योंकि नेचुरल डिजास्टर हमारे सिलेबस में नहीं है। तो यहाँ फोर्स अगर लगाया गया, अब नॉर्मल की अगर हम बात करें, उस फोर्स का जो ओरिजिन है कैसे लग रहा है उसमें नहीं बात करेंगे। तो अब अगर हम नॉर्मल की बात करें तो ब्लॉक का टच कहाँ कहाँ से है दोस्तों, तो ब्लॉक का टच एक तो सरफेस से है, दूसरा वॉल से है, तो दोनों जगह से नॉर्मल आएगा। तो ये जो ब्लॉक है ये ग्राउंड को किधर प्रेस करेगा, तो आंसर है ग्राउंड को नीचे प्रेस करेगा। और इस पे कौन लगा रहा है, ब्लॉक लगा रहा है, तो इसको ऐसे दिखाएंगे। देन यहाँ पे ब्लॉक पे किधर आएगा, तो यहीं से एक लाइन ऊपर जाएगी हमारी, ब्लॉक पे किधर आएगा, ऊपर आएगा ड्यू टू ग्राउंड, ये आ गया। दूसरा टच कहाँ है, तो ये जो ब्लॉक है ये यहाँ वॉल को इधर प्रेस करेगा, तो नॉर्मल किस पे लग रहा है, वॉल पे ड्यू टू ब्लॉक, और इसका अपोजिट इधर भी लगेगा, किस पे लगेगा, ब्लॉक पे ड्यू टू वॉल लगेगा। तो ये भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। हर क्वेश्चन को आप एक बार खुद देखिएगा, देन हम जैसे ड्रॉ करें वैसे देखना है फोर्स को। तो एक बार रुक के पहले ही ड्रॉ कर लेना है थोड़ा सा। चलिए अब अगर हम बात करें आगे, तो मान लीजिए यहाँ पे हमने ब्लॉक रखा, यहाँ ये ग्राउंड है हमारा, यहाँ पे दोस्तों एक ब्लॉक है ए, देन यहाँ पे एक दूसरा ब्लॉक है बी। अब हमको क्या करना है, बी पे नॉर्मल की डायरेक्शन पता करनी है ड्यू टू ए जो आएगा। तो आराम से एक बार खुद ट्राई करिए, उसके बाद देखिए हमने कैसे किया। तो अगर हम बी पे नॉर्मल की डायरेक्शन की बात करें दोस्तों, तो आप क्या करिए, यहाँ पे अगर आप, और बी पे अगर कह रहे हैं तो बी पे लगने वाला ही नॉर्मल बताना है। तो देन हम क्या करेंगे, बी को ऐसे पकड़ा, तो आप बताओ बी ए को किधर प्रेस कर रहा होगा, नीचे, तो बी ए को नीचे प्रेस कर रहा होगा। तो जो ए है वो बी पे, एवरी एक्शन है इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन दोस्तों। तो यहाँ पे ये किधर आएगा, ऊपर आएगा, तो नॉर्मल किस पे लग रहा है, बी पे ड्यू टू ए। और यही तो हमने आपसे बोला था कि आप उस नॉर्मल की डायरेक्शन बताइए जो बी पे लग रही दोस्तों, और किसके द्वारा लग रही, ए के द्वारा लग रही। अगर हम आपसे कहते ए पे लगने वाला नॉर्मल बताइए डायरेक्शन वाइज कि जो बी के द्वारा लग रहा है, तो हम इसको रिप्रेजेंट कर देते।
देन अगर हम मान लीजिए हमारे क्वेश्चन में ब्लॉक के नंबर दो से ज्यादा हो गए, ये ब्लॉक ए है, सारे ब्लॉक के पास मास है, यहाँ जितने लिख रहे हैं, ये ब्लॉक सी है, नंबर ऑफ ब्लॉक यहाँ ज्यादा हो गए, कितने भी ब्लॉक रख सकते हैं। अब यहाँ अगर हम आपसे बोले कि एक काम करिए, ये जो ब्लॉक सी है, आप बताइए ब्लॉक सी पे ब्लॉक बी के द्वारा किधर नॉर्मल लगेगा, या हम आपसे कहते ग्राउंड के द्वारा ब्लॉक ए पे नॉर्मल किधर लगेगा। तो पहला आप वीडियो को रोक के आराम से सोचिए कि सी पे बी के द्वारा नॉर्मल किधर लगेगा। तो आप बिल्कुल अगर जो है आपने थोड़ा भी सोचा होगा, थोड़ा भी अगर आपने क्लिक किया होगा दोस्तों, तो आपको पता है सी बी को नीचे प्रेस करेगा तो बी सी को ऊपर प्रेस करेगा, तो किस पे लगेगा, सी पे लगेगा ड्यू टू बी इस डायरेक्शन में। अगर हम आपसे कहते हैं आप ये बताओ कि जो बी है वो ए पे किधर लगाएगा, जो नॉर्मल की डायरेक्शन, तो यहाँ पे क्या करते दोस्तों आप, तो आप क्या करिए ए और बी के कांटेक्ट पे पहुंचिए और ये जो बी है वो ए को किधर प्रेस कर रहा होगा, नीचे प्रेस कर रहा होगा। तो अगर हम यहाँ ए पे वो नॉर्मल पता करना है जो बी के द्वारा लग रहा होगा, तो उसकी डायरेक्शन किधर आएगी, डाउनवर्ड आएगी। एन बी ए लिखेंगे क्योंकि ये जो बी है वो ए को किधर प्रेस कर रहा है, नीचे कर रहा है। अच्छा, फोर्स की एक प्रॉपर्टी और है कि अगर हम किसी बॉडी पे, किसी बॉडी के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम उसी फोर्स को देखते हैं बच्चों जो उस बॉडी पे लग रहा है, क्योंकि उस बॉडी पे जो फोर्स लग रहे होते हैं वही उसके मोशन को डिसाइड करते हैं, ना कि वो जो फोर्स लगाता है। अगर अब यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ें तो मान लीजिए हमने आपको दिया ये हमारा ग्राउंड है, यहाँ पे एक ब्लॉक ए है, देन यहाँ पे एक दूसरा ब्लॉक बी है। यहाँ पे आपने कुछ फोर्स इधर से लगाया जिससे यहाँ पे सिस्टम में एक्सेलेरेशन आ सके, क्योंकि अभी फ्रिक्शन नहीं है, क्योंकि तो क्योंकि अभी हमने फ्रिक्शन नहीं पढ़ा है तो यहाँ म्यू हमने जीरो ले लिया। म्यू जीरो लेना मतलब अभी सरफेस पे फ्रिक्शन नहीं, उधर से आपने फोर्स लगाया। अब हम आपसे कहें कि आप बताओ बी पे ए के द्वारा किधर नॉर्मल लग रहा है, तो आप बोलेंगे सर बी पे ए के द्वारा जो नॉर्मल है आप आराम से कर सकते हैं। तो आप बताओ ये जो ए है वो बी को किधर प्रेस कर रहा होगा, आगे की तरफ प्रेस करके, आप पीछे से फोर्स लगा रहे हैं कि पूरा का पूरा सिस्टम आगे एक्सेलरेट हो रहा होगा। तो जो ए है वो बी पे किस तरफ फोर्स लगा रहा होगा, तो आंसर है जो बी ए है वो बी पे आगे की तरफ लगा रहा होगा। और यहाँ अगर हमने बी पहले लिखा है मतलब बी पे लगने वाला नॉर्मल ए के द्वारा उसका डायरेक्शन। अब मान लीजिए कभी-कभी हमारे यहाँ नंबर ऑफ ब्लॉक एक दो से ज्यादा भी दे दिए तो कोई डरने की बात नहीं, घबराना नहीं है। ये क्या है, ब्लॉक बी है, देन हमारा ब्लॉक सी है। यहां पे आपने कुछ फोर्स लगाया और ये हमारा म्यू कितना है, तो आंसर म्यू हमारा जीरो है। अब आप बताइए, मान लीजिए हम आपसे कहें बी पे लगने वाला नॉर्मल बताइए सी के द्वारा, मतलब हमें उस नॉर्मल की डायरेक्शन बतानी है दोस्तों जो बी पे लगेगा और कौन लगाएगा, सी लगाएगा। तो आप बिल्कुल आप, अ, निश्चिंत रहिए, आपको कुछ नहीं करना। आप सोचो बी सी पे किधर लगाएगा, उधर से फोर्स लग रहा है, पूरा का पूरा एक्सेलरेट हो रहा होगा, तो बी सी पे आगे लगा रहा होगा तो सी बी पे पीछे लगा रहा होगा, इस तरह से। तो यहाँ जो नॉर्मल आएगा बी पे वो किधर आएगा, सी के द्वारा, तो ये इस डायरेक्शन में आएगा और इसको हम क्या लिखेंगे, बी पे लग रहा है किसके द्वारा, सी पे। अगर हमसे बोलते सी पे किधर लगेगा, ए के द्वारा, तो वो बी किधर लगाता, सी पे इधर लगाता, तो ये एन सी बी लिख सकते थे। इस तरह से ये डायग्राम हम बना सकते थे। अब चलिए हम लोग इंक्लाइन प्लेन पे नॉर्मल की बात करते हैं कि सिंगल ब्लॉक मान लीजिए इंक्लाइन पे रखा है हमारा, तो ये हमारा एक इंक्लाइन प्लेन है। इंक्लाइन प्लेन की सरफेस पे मान लीजिए angle of inclination incline plane का थीटा है। यहाँ पे आपने एक ब्लॉक रखा, मास एम है, आपको इस ब्लॉक पे लगने वाले नॉर्मल की डायरेक्शन बतानी है दोस्तों। तो आप सोचिए इसको रिलेट करना है अगर, तो आप सोचिए अगर सरफेस ये फ्लैट है, मान लीजिए यहाँ एक ब्लॉक रखा है, तो नॉर्मल किधर आएगा, इससे परपेंडिकुलर आएगा। मतलब सरफेस से किधर आ रहा है बच्चों, परपेंडिकुलर, कॉन्टैक्ट पॉइंट से परपेंडिकुलर, और कॉन्टैक्ट पॉइंट यहाँ सरफेस पे। तो आप बताइए अगर आप सरफेस को यहाँ टिल्ट करेंगे, थोड़ा सोचिए, तो अगर आप सरफेस को टिल्ट करते हैं, मान लीजिए सरफेस को आपने ऐसे घुमाया, तो हमारी सरफेस अगर थीटा एंगल घूम गई दोस्तों, तो अगर हमारी सरफेस थीटा एंगल ऐसे घूम गई तो हमारा जो नॉर्मल होगा वो भी यहाँ से थीटा एंगल घूम जाएगा, मतलब इसके बीच में भी कितना एंगल बन जाएगा, थीटा एंगल बन जाएगा, अगर हमने सरफेस को थीटा टिल्ट किया। सेम वैसे यहाँ भी कुछ हो रहा है, ये इंक्लाइन प्लेन है तो सरफेस फ्लैट नहीं है इंक्लाइन की, वो क्या है, टिल्ट हो गई है। तो जितना एंगल यहाँ से एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन बना होगा, हमारा नॉर्मल जो यहाँ से आएगा वो यहाँ से वाई एक्सिस से वर्टिकल डायरेक्शन से उतना ही एंगल टिल्ट हो गया होगा। तो इस तरह से हमने इंक्लाइन प्लेन पे एक ब्लॉक रख के उस पर भी नॉर्मल सीख लिया। अब इसके बाद मान लीजिए हमारे यहाँ पे इंक्लाइन प्लेन पे एक से ज्यादा ब्लॉक रखें, क्या रखें बच्चों, एक से ज्यादा, दो ब्लॉक रख दिए हमने। अब आपने ब्लॉक क्या किए, ब्लॉक ए है, देन यहाँ आपने एक ब्लॉक बी रख दिया। म्यू आपका जीरो है क्योंकि अभी हमने फ्रिक्शन नहीं जाना है। तो आप बताइए यहाँ ए पे या बी पे ए के द्वारा नॉर्मल किधर लगेगा, सोचिए। तो दोस्तों यहाँ आपको एक सरप्राइजिंग आंसर मिलेगा कि ए के द्वारा बी पे, हम इंक्लाइन प्लेन के द्वारा नहीं बोल रहे हैं इन पे जो लगेगा, हम बात कर रहे हैं इस समय कि जो बी पे है वो नॉर्मल किधर लगेगा। तो उसका आंसर है कि बी पे ए के द्वारा नॉर्मल ही नहीं लगेगा, मतलब ए और बी में नॉर्मल ही नहीं होगा। अब आपको ये सरप्राइजिंग लग रहा होगा लेकिन बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ अगर म्यू जीरो होगा तो दोनों एक ही एक्सेलेरेशन से गिर रहे होंगे। तो दो जब बॉडी एक ही एक्सेलेरेशन से एक ही एक्सेस पे चल रहे हैं तो आप खुद सोचिए इस ऐसे इन्फ्लुएंस में फ्री फॉल टाइप का सीधे आ रहे होंगे। तो कहने का मतलब क्या है, या इसको समराइज अगर करें हम लोग तो नॉर्मल लगने के लिए कॉन्टैक्ट होना जरूरी नहीं है, कॉन्टैक्ट के साथ साथ प्रेसिंग भी होना जरूरी है। तो यहाँ जैसे हम आपको विजुलाइज कराते हैं, थोड़ा आप सोचिएगा, सारा खेल फिजिक्स इमेजिनेशन का है और बहुत बेहतरीन चैप्टर है, खुद सब्जेक्ट है हमारा। अब जैसे आप सर पे अपने लोड रखिए, अगर आप ऐसे फ्लोर पे खड़े होंगे तो आपको प्रेसिंग फील हो रही होगी, या हम यहाँ फ्लोर पे खड़े हैं तो हमको प्रेसिंग फील हो रही। अगर हम छत से कूद जाएं अपने सर पे लोड लेके तो रास्ते में प्रेसिंग फील नहीं होगी। तो कांटेक्ट होने के लिए छूना जरूरी नहीं, छू के दबाना भी जरूरी है। तो इसलिए यहाँ नॉर्मल क्या आएगा, ए के द्वारा बी पे भी नॉर्मल जीरो होगा और बी के द्वारा ए पे भी नॉर्मल जीरो होगा। ये हुई इंक्लाइन की बात। अगर हम अब स्फेरिकल बॉडी की बात करें कि जो स्फेरिकल बॉडी होती है वो आ गई स्फीयर जैसे, तो यहाँ पे जैसे ये मान लीजिए कि स्फीयर आपने रखा, अब हमें इसका मास एम है, हमें स्फीयर पे नॉर्मल पता करना है। तो स्फीयर में क्या है, जैसा कि नॉर्मल की डेफिनेशन है कॉन्टैक्ट पॉइंट से परपेंडिकुलर, तो स्फीयर के केस में जैसे आपने एक स्फेरिकल बॉडी बनाई, कोई पॉइंट ए है, आपको इस पॉइंट ए का परपेंडिकुलर पता करना है। तो दोस्तों स्फीयर के केस में किसी पॉइंट का परपेंडिकुलर क्या होता है, तो आंसर है उस पॉइंट को सेंटर से मैच करा दो तो जो लाइन ड्रॉ हो गई यही पॉइंट ए के लिए परपेंडिकुलर होगा। अगर यहाँ पे एक पॉइंट बी है, पॉइंट बी की परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करनी तो बी को सेंटर से मैच करा दो, ये जो लाइन खींचेगी बी की परपेंडिकुलर। ऐसे यहाँ एक पॉइंट सी है तो ये मैचिंग जो लाइन होगी क्या है, परपेंडिकुलर। अब यहाँ स्फीयर के केस में जहां टच है आप उस पॉइंट को सीधे सेंटर से मिला दीजिए, तो ये जो नॉर्मल लग रहा है ये स्फीयर पे लग रहा है, ड्यू टू ग्राउंड लग रहा है। और ग्राउंड पे अगर बात करेंगे तो ग्राउंड को किधर फील हो रही प्रेसिंग, नीचे, ड्यू टू स्फीयर। तो ज्यादा कुछ करना नहीं है स्फीयर के केस में, जहां कांटेक्ट है उस कांटेक्ट को सीधे कहां से मिलाना है, सेंटर से मिलाना है, आपको वहां नॉर्मल की डायरेक्शन मिल जाएगी। अब अगर हम लोग इसमें आगे बढ़े स्फेरिकल बॉडी को लेके, तो मान लीजिए हमने आपके सामने ये डायग्राम बनाया, ये जो डायग्राम है ये ऐसे सपोर्ट है, ये ग्राउंड है, यहाँ पे क्या किया हमने, एक स्फेरिकल बॉडी के सेम हाइट है, यहाँ एक स्फेरिकल बॉडी आपने यूं रख दी। अब आप बताइए नॉर्मल किधर लगेगा, तो जहां जहां टच है वहीं वहीं से आएगा, और स्फीयर के पास मास है तो प्रेसिंग भी होगी। तो जहां ये टच है इस टच को ए मान लीजिए, तो इस पॉइंट से सीधे सेंटर को मिलाइए, इधर आएगा, तो स्फीयर पे लग रहा होगा ड्यू टू पॉइंट ए, ये नॉर्मल लग रहा होगा। अगर हम इसको पॉइंट बी समझे, जहां जहां टच है वहीं वहीं से आएगा, स्फीयर का मास भी है यहाँ एम, तो अब आप बताओ इस पॉइंट को सीधे सेंटर से मैच कराइए, ये आ गया। बहुत आसान है दोस्तों, ये किस पे आ रहा है, स्फीयर पे आ रहा है, ड्यू टू बी पॉइंट आ रहा है। तो इस तरह से नॉर्मल निकाल सकते हैं हम लोग। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ आप पकड़ पा रहे हैं, नहीं पकड़ पा रहे तो आप आराम से वीडियो समझ सुनिए, सब समझ में आएगा और बहुत कंफर्ट फील होगा आपको डायरेक्शन को लेके। अब इसके बाद स्फेरिकल बॉडी में अगर मान लीजिए हमने यहाँ एक स्फीयर बनाया, ये ऐसे यहां से कांटेक्ट करते हुए एक सरफेस आई, देन यहां से इधर गई ये सरफेस, यहां टच है, ये हमने ऐसे किया, ये एंगल दोस्तों हमने थीटा वन बनाया और इधर से एंगल हमने थीटा टू बनाया।
अब हम आपसे बोले, मान लीजिए सरफेस वन है एंड ये सरफेस टू है। अब हम आपसे कहें बताइए सरफेस वन के द्वारा सरफेस टू पे किधर फोर्स लगेगा। तो ये जो सरफेस वन है, आप सोचिए सीधे जहां पॉइंट कांटेक्ट में सीधे सेंटर से मैच कराइए, ये लग रहा होगा स्पीयर पे ड्यू टू सरफेस वन। अगर हम बात करें यहां जो कांटेक्ट है, अच्छा इसको सरफेस टू बोलते हैं क्योंकि इधर का एंगल थीटा टू लिए हम लोग, सोचने में आसानी होगी, और ये सरफेस वन सही। तो आप बताइए किस पे लग रहा है, सर स्पीयर पे लग रहा है ड्यू टू सरफेस टू। अगर हम इधर से बात करें तो यहां से आप टच कराएंगे तो इधर आएगा, तो ये क्या लगेगा, स्पीयर पे लग रहा है ड्यू टू सरफेस वन, ये आगे। तो हम बहुत आसानी से स्फेरिकल बॉडी हो या कोई भी बॉडी हो, जैसे ग-, हमारा ब्लॉक है, सिंगल ब्लॉक ग्राउंड पे रखा हो, मल्टीपल ब्लॉक ग्राउंड पे रखे हो, या रॉड हमारे रखे हो उनका केस हो, या उसके बाद मल्टीपल ब्लॉक ग्राउंड पे एक के बाद एक रखे गए हो, या इंक्लाइंड प्लेन पे रखे हो। और एक कंसेप्ट हमने सीखा नॉर्मल के लिए केवल टच होना जरूरी नहीं, टच के साथ साथ दबाना भी जरूरी। और स्फेरिकल बॉडी में जो भी पॉइंट टच में उसको सेंटर से मैच करा दीजिए। चलिए दोस्तों, अब हम लोग नेक्स्ट फोर्स की डायरेक्शन के बारे में बात करते हैं और वो फोर्स है अपना टेंशन। तो चलिए दोस्तों, आगे नॉर्मल में अच्छे से सीखने के बाद हम लोग जो है अब टेंशन की तरफ देखते हैं। तो ये जो टेंशन है, ये वो टेंशन नहीं है दोस्तों जो हमें लाइफ में होती है, ये एक फोर्स है। अब ये जो टेंशन है, फोर्स ड्यू टू स्ट्रेन, क्या है दोस्तों ये फोर्स ड्यू टू स्ट्रेन, मतलब रस्सी के द्वारा जो फोर्स लगता है उसको हम टेंशन कहते हैं। And it is always pulling in nature, and it is, it is always, and it is always pulling in nature, pulling in nature मतलब नेचर में, मतलब इसका नेचर कैसा होता है, पुलिंग नेचर होता है। अच्छा, ये तो बात हुई, मान लीजिए एक ऑफिशियल बातचीत हुई दोस्तों। देन अब हम लोग अपनी एक रफ टफ लैंग्वेज में समझते हैं कि रस्सी की डायरेक्शन को हम रस्सी के द्वारा लगने वाले फोर्स या टेंशन को हम कैसे समझेंगे, कब है और किधर लग रही है, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे। बहुत अच्छे से सीखते रहिएगा बच्चों और इसको रिवाइज करते रहिएगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। इस लेक्चर के बाद आप डायरेक्शन को लेके कहीं फंसेंगे ही नहीं। और सबसे बड़ी बात, आपको कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा, बहुत रेयर क्वेश्चन मिलेगा जो आपको जितना हमने बोर्ड पे प्लॉट किया उसके अलावा कहीं अगर आपको नॉर्मल की डायरेक्शन निकालनी पड़ी। अब चलिए देखिए, अब यहाँ पे रस्सी के द्वारा जो फोर्स लगता है उसको हम टेंशन कहते हैं। और ये जो रस्सी के द्वारा फोर्स लगता है इसका नेचर हमेशा पुलिंग होता है। और इस पुलिंग से मान लीजिए नहीं समझ में आता तो हम आपको बताते हैं, चलिए क्वेश्चन के द्वारा, क्योंकि फिजिक्स जो है क्वेश्चन के द्वारा ही सीखी जाती है, ये बातों ही बातों में सीखना बहुत मुश्किल होता है, तो क्वेश्चन के थ्रू ही हम कंसेप्ट को सीखते हैं।
अब यहाँ देखिए एक रस्सी है, ये स्ट्रिंग है, यहाँ एक ब्लॉक है, मान लीजिए ब्लॉक मास है इसका एम, ये रस्सी के द्वारा ये ब्लॉक कनेक्ट है। अब हमें रस्सी के द्वारा लगने वाले फोर्सेस के बारे में बात करनी है। तो जब हम रस्सी के द्वारा लगने वाले फोर्सेस के बारे में बात करेंगे दोस्तों, तो आप ये सोचिए, आपको हम एक शॉर्ट ट्रिक बताते हैं, जिस पे रस्सी कनेक्ट है, सॉरी या ऐसे कह सकते हैं जिससे रस्सी कनेक्ट है उसी पे रस्सी के द्वारा फोर्स लगेगा। ये कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं दोस्तों, ये आप भी जानते हैं, रस्सी उसी पे फोर्स लगाएगी जिससे कनेक्ट है। तो अब देखो उसके बाद किधर लगाएगी, तो आंसर है जिधर रस्सी है। तो आपको क्या करना है, जिस बॉडी पे रस्सी के द्वारा फोर्स पता करना है डायरेक्शन, आप उस बॉडी पे जाके बैठ जाइए और बैठ के आप उस एक अम्ब्रेला खोल दीजिए। अम्ब्रेला मीन्स अम्ब्रेला, छाता, तो अम्ब्रेला आप खोल दीजिए। अब जैसे बॉडी ए पे हमें ब्लॉक पे पता करना है टेंशन किधर होगी, ब्लॉक ए पे बैठ जाइए और सोचिए रस्सी जिधर उधर ही फोर्स लगेगा, तो ब्लॉक ए पे बैठ के जिधर रस्सी दिख रही है उधर छाता खोलें तो टी आएगा। टेंशन को हम लोग टी लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे नॉर्मल फोर्स को एन लेटर से करते हैं। अब यहाँ पे छत से भी कनेक्ट है हमारी रस्सी, तो छत पे टेंशन किधर आएगी, तो उसका आंसर ही छत है, रस्सी कनेक्ट है। इमेजिन करिए आप छत पे बैठे हैं, आप छत पे बैठ के अगर रस्सी के लिए अम्ब्रेला खोलेंगे तो अम्ब्रेला किधर खुलेगा, नीचे खुलेगा। अम्ब्रेला तो समझते होंगे ना थोड़ा बहुत दोस्तों, ये जो बारिश में हम यूज करते हैं उसको अम्ब्रेला कहते हैं। <clears throat> अच्छा ये आ गया। नेक्स्ट आप देखिए, मान लीजिए यहाँ पे ये ऐसे हर डायग्राम को आप देखिएगा, यहाँ मान लीजिए ऐसे स्ट्रिंग है, यहाँ पे एक ब्लॉक है, किसी तरह कोई एक फोर्स लगा के इसको ऐसे खींच के रखा गया। दोस्तों यहाँ पे जो वर्टिकल से एंगल बन रहा है इस स्ट्रिंग का, थीटा एंगल बना, ये हमारी स्ट्रिंग है। क्या ये हमारी स्ट्रिंग है, रस्सी है। अब आप बताइए ब्लॉक पे टेंशन किधर लगेगी, तो बहुत आसान है, सो सिंपल, आप इसको देख सकते हैं। तो आप जाइए ब्लॉक पे बैठ जाइए और ब्लॉक पे बैठ के जिधर रस्सी है उस डायरेक्शन में छाता खोल दीजिए। तो ब्लॉक पे बैठ के जब छाता खोलेंगे तो इधर टी खुलेगा, तो ये आ गया। अब अगर देखो रस्सी जिधर उधर ही छाता खोलना है बॉडी पे बैठ के। अब आप बताओ छत पे किधर टेंशन लगेगी, आप छत पे जाके बैठ जाओ दोस्तों। जब आप छत पे जाके बैठ जाइए और जिधर रस्सी उधर के लिए छाता खोलिए तो हमारा जो छाता खुलेगा वो इधर खुलेगा, इसका मतलब यहाँ पे टी इधर आएगा। ये जानने के बाद आगे वाला देखिए कितनी आसानी से आप टेंशन कर सकते हैं। यहाँ मान लीजिए फ्लोर छत है, यहाँ पे क्या है ब्लॉक ए है, देन यहाँ ब्लॉक बी कनेक्ट है। अच्छा यहाँ ये स्ट्रिंग वन है, क्या ये अपनी स्ट्रिंग दोस्तों वन, और यहाँ एक स्ट्रिंग टू है। आप ध्यान से सोचिए तो अभी तक हम लोग जितनी रस्सियां ये जो दो क्वेश्चन किए थे उसमें एक ही रस्सी यूज हो रही थी, यहाँ दो रस्सी यूज होगी। अब हमारे यहाँ एक कंसेप्ट होता है कि हमारी जो रस्सी होती है, थोड़ा सा मैग्नीट्यूड के बारे में दोस्तों सुनते हैं। ये जो हमारी रस्सी होती है हमारे सिलेबस में मासलेस होती है, और अगर हमारे सिलेबस में जो आइडियल रस्सी मासलेस ली जाती है तो अगर रस्सी मासलेस होगी तो throughout the string tension का मैग्नीट्यूड सेम होगा। मतलब हमारी जो एक रस्सी है उसकी मतलब उस सिंगल रस्सी पे हर जगह टेंशन की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी।
अच्छा, अगर रस्सी बदल गई तभी हमारे टेंशन की वैल्यू बदलेगी, बदल भी सकती नहीं बदल सकती, लेकिन हम लोग तो यही समझेंगे कि बदल गई। मतलब अगर रस्सी मासलेस है जो कि होती है हमारे सिलेबस में, तो throughout the string tension same रहेगी। अब यहाँ स्ट्रिंग वन ब्लॉक ए पे देखिए तो दोस्तों ब्लॉक ए पे अगर आप बैठ के छाता खोलिए तो आप बताओ रस्सी वन के लिए किधर छाता खुलेगा, दो रस्सियां हैं तो रस्सी वन के लिए टी वन लिखिएगा। और आप बताओ अगर ब्लॉक ए पे बैठ के नीचे वाली रस्सी के लिए छाता खोलेंगे तो नीचे खुलेगा, क्योंकि रस्सी टू है तो उसको हमने टी टू लिखा है। क्योंकि रस्सियां बदल गई हैं तो हो सकता है इनका मैग्नीट्यूड बदल गया हो, इसलिए टी वन टी टू लिख रहे हैं। अब अगर हम फ्लोर की बात करें तो प-, प-, छत की बात करें, रूफ की बात करें दोस्तों, तो रूफ पे बैठ के छाता किधर खुलेगा, नीचे, क्योंकि ये वही रस्सी है, तो हम लोग यहाँ टी वन ही दिखाएंगे दोस्तों। देन अगर ये ब्लॉक बी जिसके बारे में बात चल रही है, इस पर रस्सी की बात करें तो एक ही जगह रस्सी से कनेक्शन ऊपर है, तो देन हम यहाँ बोल सकते हैं और उसको टी टू ही बोलेंगे क्योंकि रस्सी सेम है, तो वहां टेंशन क्या आएगी, सेम आएगी। तो इस तरह से यहां हमने सीखा। देन हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे टेंशन को लेके टेंशन नहीं लेनी है, टेंशन की डायरेक्शन पता करनी है दोस्तों। अब यहां आने के बाद अब मान लीजिए हमने आपको कहा कि यहां बहुत सारे ब्लॉक हैं, ये ब्लॉक ए है, देन यहां ब्लॉक बी है, और आपने क्या किया, एक फोर्स लगा के इसको खींच लिया आगे। ये हमारी स्ट्रिंग है और हमारे सारे ब्लॉक के पास मास है, यानी रस्सी मासलेस है दोस्तों तो ब्लॉक को भी मासलेस कर दिए, ऐसा नहीं। हम एक आइडियल स्ट्रिंग पढ़ते हैं तो वो तो मासलेस होती है, लेकिन हमारे ब्लॉक क्यों मासलेस होंगे, उनके पास तो मास होगा ना। अब आप बताइए, आपने एक कांस्टेंट फोर्स लगा के अगर खींच रखा है और यहाँ म्यू क्या है हमारा जीरो, क्योंकि हमने अभी फ्रिक्शन पढ़ा ही नहीं है। अच्छा, तो म्यू अगर जीरो है, रफनेस नहीं है, बिल्कुल हमारी सरफेस स्मूथ है, तो ये पूरा एक्सेलरेट हो रहा होगा। अब अगर आपको ए पे टेंशन पता करनी है तो ए पे बैठ के बच्चों अगर छाता खोलोगे तो आगे खुलेगा, और बी पे बैठ के रस्सी के लिए छाता इधर खुलेगा। तो इस तरह से टेंशन की डायरेक्शन आ गई। मान लीजिए दोस्तों अगर एक से ज़्यादा फोर्स लग रहे हैं, मतलब ब्लॉक है हमारे, एक से ज़्यादा तो ये दो हैं ही, मान लीजिए दो से भी ज़्यादा ब्लॉक हैं और वो एक्सेलरेट हो रहे हैं, तो कैसे टेंशन आएगी। ये मान लीजिए हमारा फ्लोर है, अब फ्लोर पे क्या हो रहा है, यहाँ ब्लॉक ए है, देन यहाँ ब्लॉक बी है, देन यहाँ ब्लॉक सी है। कितने भी ब्लॉक कनेक्ट कर दो आप, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको जस्ट बैठ के जिस पे टेंशन पता करनी है उस पे बैठ के जस्ट छाता खोलना है। जितनी रस्सियों से कनेक्शन है हर रस्सी के लिए छाता खोलिए। तो यहाँ ए पे बैठ के जब आप छाता खोलेंगे तो इधर खुलेगा, इधर बैठ के खोलेंगे बी पे तो एक इधर खुलेगा, क्योंकि इसको स्ट्रिंग वन समझें, इसको स्ट्रिंग टू, तो आप बताइए ए पे ये टी वन, ये टी वन, क्योंकि throughout the string tension same रहती है। अब अगर हम बी पे बैठ के छाता खोले तो ये वाले के लिए इधर खुलेगा, मतलब बी पे दो टेंशन होगी स्ट्रिंग वन के द्वारा, देन स्ट्रिंग टू के द्वारा, स्ट्रिंग वन के द्वारा इधर होगी, और इस बी पे बैठ के जब टू के लिए छाता खोलेंगे राइट में खुलेगा, तो इस तरह से दो टेंशन होगी। अब सी की बात करें तो सी पे बैठ के जो छाता खुलेगा, रस्सी की तरफ ही छाता खोलना है, क्योंकि टेंशन तो उधर ही लगेगी ना जिधर रस्सी है।
तो ये आएगा बच्चों टी टू। तो इस तरह से हमने डायरेक्शन निकाल ली। अब मान लीजिए हमारे सामने जो क्वेश्चन है ब्लॉक को लेके, यहाँ पुली से कनेक्टेड है। पुली क्या है? पुली एक मशीन है जो कि टेंशन की डायरेक्शन को रिवर्स कर देता है दोस्तों। ये ब्लॉक ए है, यहाँ एक ब्लॉक बी है, और आपको क्या बताना है, ब्लॉक ए और बी पे टेंशन की डायरेक्शन बतानी। पुली पे भी बताएंगे हम लोग, और देन हम लोग फ्लोर पे, रूफ पे भी बताएंगे, छत पे भी बताएंगे। अब यहाँ पे जब आप टेंशन की डायरेक्शन निकालने आएंगे तो आप बताइए ए पे बैठ के आप अम्ब्रेला खोलिए, तो ये एक ही रस्सी जो यहाँ से पूरी पास हो रही है। अब आप बताइए ए पे बैठ के अगर अम्ब्रेला खोलेंगे दोस्तों तो ऊपर खुलेगा, अगर बी पे बैठ के रस्सी की डायरेक्शन अम्ब्रेला खोलेंगे ऊपर, क्योंकि रस्सी वही है इसलिए यहाँ पे दोनों टी सेम ही रहेगा, टी ही लिखेंगे, मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, क्योंकि थ्रू आउट द रस्सी मैग्नीट्यूड ऑफ टेंशन सेम रहते। अगर हम पुली पे बैठे हैं तो पुली के लिए इस पोर्शन के लिए अम्ब्रेला किधर खुलेगा, नीचे, और इस पोर्शन के लिए भी नीचे खुलेगा। मैग्नीट्यूड मत बदलिएगा कि दोस्तों जब तक रस्सी नहीं बदलती है तब तक रस्सी में आने वाले टेंशन का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता। अब ये जानने के बाद अब अगर हम यहाँ फ्लोर रूफ पे आए, छत पे आए, तो छत पे बैठ के एक टी इधर खुलेगा, इसको टी टू लिखेंगे क्योंकि एक रस्सी है और ऊपर वाली एक अलग रस्सी है। अगर हम पुली पे बैठ के इस रस्सी के लिए छाता खोलें तो ऊपर खुलेगा। तो इस तरह से पूरा का पूरा ये डायग्राम बने। अब इसी के बाद अगर हम आपके लिए ये डायग्राम बनाएं, ये ऐसे है, यहाँ पे क्या है, ये हमने फिक्स सपोर्ट से पुली पास की, ये पुली कनेक्ट की, यहाँ से एक रस्सी से कनेक्ट करके यहाँ एक मास है। अब हम आपसे कहें कि आप एक काम करिए, ब्लॉक ए पे टेंशन की डायरेक्शन बताइए। क्या करना है दोस्तों, बीच बीच में आप जैसे हमने क्वेश्चन ड्रॉ किया, आप खुद वीडियो को रोक के एक बार टेंशन की डायरेक्शन ड्रॉ कर लो, उसके बाद देखिए हमने वैसे ही किया है क्या। अगर हम ब्लॉक ए पे बात करें तो टी किधर आएगा, ऊपर आएगा, क्योंकि एक ही रस्सी गई है। अगर हम यहाँ पे बात करें टी किधर आएगा, तो यहाँ पे टी इधर आएगा, क्योंकि यहाँ बैठ के आपका अम्ब्रेला इधर खुलेगा। अगर हम यहाँ दोस्तों बात करें पुली पे, तो इस पोर्शन के लिए नीचे की तरफ खुलेगा और जो ये वाला पोर्शन है उसके लिए इधर खुलेगा। है ना आसान टेंशन की डायरेक्शन को पकड़ना? बस जरा सा टेंशन कहाँ लगेगी, जहां जहां रस्सी कनेक्ट होगी, जिससे से किधर किधर लगेगी, तो आंसर उस पर बैठ जाओ, जितनी रस्सियां हैं सबके लिए आप छाता खोल दो और रस्सी की डायरेक्शन में, तो आपको तुरंत टेंशन की डायरेक्शन आ जाएगी। अच्छा, ये जानने के बाद मान लीजिए हमारा क्वेश्चन कुछ ऐसा है, यहाँ पे पुली है, यहाँ एक ब्लॉक ए है, देन यहाँ से एक ब्लॉक बी कनेक्ट होके यहाँ चला गया। अब हमको टेंशन बतानी है तो टेंशन बतानी है, टेंशन लेनी नहीं है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ए पे बैठ के अम्ब्रेला खोलेंगे आगे खुलेगा, बी पे बैठ के अम्ब्रेला खोलेंगे ऊपर खुलेगा, क्योंकि वही रस्सी पास हुई है। तो आप देखिए कितने डायग्राम आपको लग रहे होंगे, लेकिन खटाखट आंसर आ रहे हैं, चुटकियों में आंसर आ रहे हैं अपने, अगर हमने कंसेप्ट को सही से पकड़ा है। अब उसके बाद अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि चलो पुली पे बताओ टेंशन, तो इस पोर्शन के लिए इधर छाता खुलेगा और इस पोर्शन के लिए नीचे छाता खुलेगा। तो इस तरह से पुली पे लगने वाले भी टेंशन यहाँ आ गए। अब इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें स्ट्रिंग में, तो मान लीजिए ज़्यादा से ज़्यादा हम कहाँ जा सकते हैं अपने रेंज बढ़ाते हुए, तो हमें एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन दे सकते हैं कि यहाँ क्या एक पुली है, यहाँ से एक ब्लॉक ए है, देन यहाँ पे पहुंचे और यहाँ एक अनदर पुली है और यहाँ पे एक ब्लॉक बी है दोस्तों, और यहाँ एक ब्लॉक सी है। इससे ज्यादा क्या पूछेंगे, दो दो पुली कनेक्ट हो गई यहाँ पे। अब हमें टेंशन की डायरेक्शन पता करनी, सबसे पहले नंबर ऑफ रस्सी देखिए तो आपको दिख रहा होगा यहाँ दो रस्सियां, ये सरफेस है हमारी और सरफेस यहाँ स्मूथ कर दीजिए आप। अब ये जो है, अब आप बताइए, अब यहाँ पे अगर हम बात करें ब्लॉक ए पे, तो ब्लॉक ए पे बैठ के जब आप छाता खोलेंगे दोस्तों तो आगे खुलेगा, इसको टी वन बोला हमने। और अगर हम यहाँ इस पुली पे बैठेंगे तो इस पोर्शन के लिए इधर छाता खुलेगा, इस पोर्शन के लिए नीचे छाता खुलेगा दोस्तों, छाता ही तो खोलना। अब बताओ यहाँ पे अगर हम बैठेंगे इस पुली के लिए तो इस पोर्शन के द्वारा नया, तो इसको हम अगर वहां टी वन बोल रहे थे दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक वो एक ही रस्सी थी, तो ये रस्सी एक दूसरी है जो यहाँ से पास हो रही है, क्योंकि पुली नंबर टू है ना ये। अब उसके बाद ये अगर पुली नंबर वन दें हम, तो आप बताओ यहाँ पे क्या आएगा, तो ये आएगा टी टू, इधर से आएगा टी टू, और अगर इस रस्सी के लिए छाता खोलें तो ऊपर खुलेगा। तो पुली पे लगने वाले दोनों रस्सियों के द्वारा फोर्स आ गया। देन अगर हम ब्लॉक सी पे बात करें तो छाता खुलेगा ऊपर दोस्तों, और बी की बात करें तो ऊपर खुलेगा। इससे ज्यादा वो क्या पूछेंगे, सही। तो इस तरह से हम टेंशन की डायरेक्शन में कंफर्ट हो सकते हैं। मान लीजिए ज्यादा से ज्यादा इंक्लाइन प्लेन पे अगर हम पहुंचे, मान लीजिए हमने angle of inclination incline plane का थीटा दिया, देन यहाँ पे हमने कनेक्ट किया और यहाँ से एक ब्लॉक को हमने ऐसे अटैच किया। हम आपसे पूछें, आप बताइए इस रस्सी के द्वारा ब्लॉक पे किधर फोर्स लग रहा है, ये फिक्स सपोर्ट है यहाँ, तो किधर लगेगा दोस्तों, ऊपर लगेगा। किधर टी की डायरेक्शन किधर लगेगी, बहुत सिंपल है, तो आंसर है टी की डायरेक्शन ऊपर लगेगी और यहाँ पे टी इधर लगेगी। क्यों नहीं निकाल सकते हम लोग, टेंशन की डायरेक्शन ही तो निकालनी। अब मान लीजिए दो ब्लॉक हैं और यहाँ पे आपने ये थीटा और म्यू हमारा जीरो है, और यहाँ पे आपने ब्लॉक ए ब्लॉक बी को कनेक्ट किया और कनेक्ट करके छोड़ दिया, तो दोनों के दोनों जी से एक्सेलरेट होते हुए, जी साइन थीटा से एक्सेलरेट होते हुए किधर आ रहे होंगे, नीचे आ रहे होंगे। अब जब आपने इनको छोड़ दिया रस्सियों से कनेक्ट करके, तो आप बताइए यहाँ कितनी टेंशन। कभी-कभी धोखा भी हो जाता है। अगर ऐसे क्वेश्चन दिए तो एग्जामिनर ने आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश की। और यहाँ जो है, क्योंकि आप सोचिए यहाँ पे क्या है ना, रस्सी होने से टेंशन नहीं आती, रस्सी में खिंचाव भी होना चाहिए। जैसे हमने नॉर्मल में सीखा था दोस्तों, छूने से नहीं आता नॉर्मल, छू के दबाना पड़ता है। वैसे ही यहाँ आप बात करेंगे तो यहाँ टेंशन ही नहीं आएगी, जैसे हमने नॉर्मल नहीं पढ़ा था, दोनों एक साथ एक्सेलरेट होते हैं, अपने सर पे लोड लेके हम जब जंप कर गए थे, तो जब हम एयर में होंगे तो ब्लॉक ना हमको प्रेस करेगा ना हम ब्लॉक को प्रेस करेंगे। सेम ऐसे दोनों एक साथ आ रहे होंगे, रस्सी तो बीच में होगी लेकिन एक्सेलेरेशन सेम है, तो रस्सी में खिंचाव नहीं आएगा, तो रस्सी में टेंशन जीरो आएगी। तो यहाँ की टेंशन क्या आएगी दोस्तों, जीरो आएगी। तो इस तरह से ये टेंशन की डायरेक्शन हुई। देन हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब अपना जो अगला फोर्स है बहुत बढ़िया फोर्स है, बहुत कंफ्यूजिंग फोर्स है, खासकर डायरेक्शन को लेकर कंफ्यूजिंग रहता है, लेकिन अगर आपने ध्यान से सुना तो आप अच्छे से इसमें भी कंफर्ट हो सकते हैं। है वो अपना स्प्रिंग फोर्स। कौन है बच्चों अपना दोस्तों, क्या है? Spring force. अब जो है ये जो स्प्रिंग फोर्स है, फोर्स ड्यू टू स्प्रिंग, क्या कहा हमने? Force due to spring. हम लोग ऐसी भी डेफिनेशन नहीं लिख रहे हैं कि जिसको समझने में बहुत समय लग जाए। भाई स्प्रिंग जो फोर्स लगाएगा उसी को स्प्रिंग फोर्स कहेंगे। अच्छा, and, and it is always, and it is always opposite to, and it is always opposite to deformation. It is always opposite to deformation of spring. मतलब स्प्रिंग में जो डिफॉर्मेशन हुआ होगा उसके ये हमेशा अपोजिट होता है। मतलब अगर आपने लेंथ को कम किया होगा तो बढ़ाना चाहेगा, ऐसी डायरेक्शन में आएगा कि बढ़ जाए लेंथ, अगर मतलब नॉर्मल हो जाए फिर से। अगर आपने लेंथ को बढ़ा दिया होगा तो ऐसी डायरेक्शन में आएगा कि फिर से अपनी नेचुरल लेंथ में लौट जाए। नेचुरल लेंथ का मतलब होता है स्प्रिंग की वो लेंथ जब स्प्रिंग खिंचाव में नहीं होती, उस पर कोई फोर्स वगैरह नहीं लग रहा होता, तो उसकी जो लेंथ होती है नेचुरल, और स्प्रिंग हमेशा हमारे नेचुरल लेंथ में रहना चाहती है। जब आप उसको डिस्टर्ब करेंगे तभी उसमें फोर्स आएगा। आप लेंथ बढ़ा देंगे तो कम करना चाहेगा, कम कर देंगे तो बढ़ाना चाहेगा, मतलब वापस आना चाहेगा अपने शेप में। अब यहाँ अगर हम स्प्रिंग के डायरेक्शन के क्वेश्चन देखना शुरू करें तो दोस्तों देखो, ये मान लीजिए हमारी वॉल है, ये हमारा फ्लोर है, यहाँ एक स्प्रिंग है। अगर आपने ये जो हमारी स्प्रिंग है अब ये नेचुरल लेंथ में है, मतलब स्प्रिंग बिल्कुल रिलैक्स स्टेट में है, कोई फोर्स नहीं, नेट छोड़िए, नेट फोर्स जीरो नहीं, फोर्स ही नहीं है इस पे। मासलेस स्प्रिंग में हमारे सिलेबस में मासलेस ही रहती है। अब आप बताइए, जैसे ही आप इसको खींचेंगे तो मान लीजिए आपने क्या किया, आपने स्प्रिंग को खींच लिया, क्योंकि भाई कुछ तो करना पड़ेगा ना। अब आपने स्प्रिंग को क्या किया, खींच लिया, तो आप बताइए स्प्रिंग की लेंथ क्या हो गई, अपनी ही लेंथ में है या नेचुरल लेंथ से बढ़ गई लेंथ? तो आंसर है नेचुरल लेंथ से बढ़ गई लेंथ। तो अगर लेंथ नेचुरल लेंथ से बढ़ गई होगी तो स्प्रिंग क्या चाहेगी, उसकी लेंथ कम हो जाए। तो आप पे फोर्स किधर लगेगा, इधर फोर्स लगेगा, स्प्रिंग आप पे इधर फोर्स लगेगा। एफ एस मतलब फोर्स ड्यू टू स्प्रिंग हो गया। <coughs> अच्छा, स्प्रिंग की एक और प्रॉपर्टी है, वो एक ही एंड पे नहीं लगाती, दोनों एंड पे फोर्स लगाती है और सेम मैग्नीट्यूड में लगाती है और डायरेक्शन अपोजिट रखती है। और हमारे सिलेबस में स्प्रिंग मासलेस होती है एज लाइक स्ट्रिंग। तो दोस्तों मित्रों, तो सेम वहाँ मैग्नीट्यूड हमेशा क्या रहेगा, दोनों एंड पे सेम रहेगा एंड डायरेक्शन अपोजिट। और ऐसी डायरेक्शन रखेंगे कि अगर लेंथ बढ़ गई है तो दोनों एंड पे जो फोर्स आ रहा है उनको चाहेंगे कि दोनों एंड से लेंथ को कम कर ले। तो आप बताइए ये लेंथ बढ़ गई है तो इधर से ऐसे आना चाहेगा, उधर से ऐसे, तो यहाँ वॉल पे जो स्प्रिंग फोर्स लग रहा होगा इधर लग रहा होगा। मतलब स्प्रिंग की लेंथ बढ़ गई है तो दोनों तरफ से खींच रही वापस लाना चाहेगा। अगर आपने कंप्रेस कर दिया होगा दोनों तरफ से नेचुरल होना चाहेगा।
अब यहाँ पे मान लीजिए इसी क्वेश्चन में, अब यहाँ पे आपने क्या किया, स्प्रिंग को कंप्रेस कर दिया, ये वही स्प्रिंग है, तो आप बताइए इस समय जो लेंथ है वो नेचुरल लेंथ है या उससे कम कर रखी है, तो आंसर एक कम है। तो अगर कम है तो स्प्रिंग दोनों तरफ से नॉर्मल होना चाहेगी, तो यहाँ वॉल पे किधर फोर्स लगाएगी, ये इधर लगाएगी, और जो आदमी होगा उस पर फोर्स इधर लगेगा, ये लगेगा ना। तो इस तरह से वापस आना चाहेगी अपने शेप में, नेचुरल लेंथ को पाना चाहेगा, रिस्टोरिंग नेचर होता है इसका। अब इसके बाद अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत और बात करें हम लोग स्प्रिंग के, तो मान लीजिए यहाँ पे क्या है, फ्लोर रूफ है, यहाँ से हमने स्प्रिंग कनेक्ट की, यहाँ एक ब्लॉक है, तो आपको पता है जिस समय आप ब्लॉक आराम से दोस्तों इसको कनेक्ट करेंगे स्प्रिंग से, झम्म से स्प्रिंग नीचे आएगी, ब्लॉक नीचे आएगा, थोड़ी देर चलेगा, उसके बाद ये रुक जाएगा। तो जिस समय रुक गया है उस समय की हम बात कर रहे हैं, तो आप बताओ इसका एमजी किधर लग रहा है, नीचे लग रहा है, तो डन है। अगर एमजी नीचे लग रहा है दोस्तों तो स्प्रिंग फोर्स किधर लग रहा होगा, ऊपर, क्योंकि स्प्रिंग की लेंथ बढ़ गई है। अगर स्प्रिंग की लेंथ बढ़ गई है तो जितना यहाँ पे आ रहा होगा ये किधर खींच रहा होगा, कम करना चाह रहा होगा। स्प्रिंग की लेंथ बढ़ गई है तो इधर से कम करना चाहेगा, ऊपर से भी कम करना चाहेगा। तो यहाँ जो फ्लोर रूफ पे है वो भी स्प्रिंग फोर्स किधर आएगा, डाउनवर्ड, दोनों तरफ से कम करना चाहेगा। अब उसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्या है, ये एक स्प्रिंग है, ये पुली है, यहाँ पे एक ब्लॉक ए है, हमने एक रस्सी से कनेक्ट किया, देन यहाँ स्प्रिंग कनेक्ट कर दी, और ब्लॉक बी है, और दोनों के दोनों एक्सेलरेट हो रहे हैं दोस्तों, सेम एक्सेलरेशन से यहाँ गिर रहे हैं नीचे, क्योंकि ऐसे छोड़ दोगे तो गिरेंगे ही ना अगर स्मूथ है तो। अब यहाँ पे अगर हमें स्प्रिंग फोर्स की डायरेक्शन बतानी है तो बहुत बढ़िया, बी पे किधर आएगा, तो स्प्रिंग खिंच गई होगी, तो किधर आएगा दोस्तों बी पे, तो स्प्रिंग फोर्स की डायरेक्शन किधर आएगी, तो आंसर ऊपर की तरफ स्प्रिंग फोर्स की डायरेक्शन आएगी। तो इस तरह से अब मान लीजिए और अगर हमें देखना है और देख सकते हैं हम लोग, अब इससे बाहर नहीं आएगा हमारे नीट में। मान लीजिए यहाँ पे एक ब्लॉक है दोस्तों, ब्लॉक का मास m है, यहाँ से आपने स्प्रिंग कनेक्ट की और यहाँ से भी एक कनेक्ट की, ये के वन स्प्रिंग का, ये फर्स्ट है, एक मान लीजिए फर्स्ट है, सेकंड है, अभी स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में, मतलब ये अपने एल नॉट वन में है और ये अपने एल नॉट टू में है। एल नॉट लिखने का मीनिंग है नेचुरल लेंथ है, स्प्रिंग ना खिंची हुई है ना दबी हुई है। अगर, अगर आप ब्लॉक को इधर कंप्रेस कर देंगे देन क्या होगा, तो अगर ब्लॉक को आपने इधर कंप्रेस कर दिया, ब्लॉक को इधर डिस्प्लेस कर दिया, तो दोस्तों थोड़ा आप सोचिए, थोड़ा तो हम बता ही रहे हैं, बहुत ज्यादा नहीं सोचना है। अब आप बताओ अगर आपने इसको थोड़ा सा इधर ब्लॉक को कर दिया तो आप खुद सोचिए, तो आप सोचिए तो ये वाली स्प्रिंग की लेंथ क्या हो गई, बढ़ गई, क्योंकि आपने ब्लॉक को डिस्प्लेस कर दिया दोस्तों। दोस्तों आपने ब्लॉक को किधर डिस्प्लेस किया, इधर। तो आप सोचो दोस्तों इस ब्लॉक, इस स्प्रिंग की लेंथ बढ़ गई तो ये कम करना चाहेगी, तो ये इस ब्लॉक को इधर खींच रही होगी। अगर आप सोचो तो ये वाली स्प्रिंग कंप्रेस हो गई है तो नॉर्मल होना चाहेगी, तो ये इस ब्लॉक पे भी इधर लगाएगी। तो दोस्तों इस ब्लॉक पे दोनों स्प्रिंग के द्वारा फोर्स एक ही डायरेक्शन में आएंगे। है ना मजेदार कि स्प्रिंग की डायरेक्शन को अगर सीखना है तो बस इतना सा देखना है कि स्प्रिंग वो सब कुछ करेगी या वही करेगी जिससे वो अपनी नेचुरल लेंथ में वापस चली जाए।
इस तरह से हमने स्प्रिंग जाना। अब हमारा जो सबसे बेहतरीन फोर्स है हमारे नेचर का, जिसके बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्ट भी हैं, वो है हमारा फ्रिक्शन। अब ये जो फ्रिक्शन है, पहले हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं, देन हम इसके डिटेल में चलते हैं। अब friction, it is a contact force, it is a contact force. कौन सा फोर्स है दोस्तों? कॉन्टैक्ट फोर्स है। तो ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, बिना छुए फ्रिक्शन नहीं लगेगा। जिस फ्रिक्शन की हम बात करने वाले हैं, सॉलिड फ्रिक्शन की, वो टच होने से लगता है। टच भी होना चाहिए, रिलेटिव मोशन का प्रेजेंस होना चाहिए, जो होता है देखते हैं। And it oppose the relative motion. यहां पे सबसे बड़ा दिक्कत होता है हमें, and it oppose the relative motion, oppose the relative motion. दोस्तों जैसे आप हमारे दोस्त हैं, ऐसे जो हर साल दोस्त बनते हैं, तो हमने अपने दोस्तों को, मतलब स्टूडेंट्स को ऐसे ही देखा है कि सबसे ज़्यादा वो यहाँ लेके कंफ्यूज होते हैं, लेकिन आफ्टर क्लास वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होते हैं। तो हम उम्मीद करेंगे आप भी ध्यान से सुनिए और आप भी एकदम क्रिस्टल क्लियर रहिएगा। इसके बाद it is a contact force, touch हो गया तभी लगा, and oppose relative motion. Relative motion, relative motion का क्या मीनिंग है वो भी समझते हैं। अब ये oppose the relative motion and its direction, and its direction, and its direction tangential, and its direction tangential to contact surface. तो आप बताइए इसकी जो डायरेक्शन है टेंजेंशियल टू कॉन्टैक्ट सरफेस है। अब देखिए क्या है पूरा, इसमें क्या है, जो फ्रिक्शन है वो मोशन का अपोज नहीं करता, फ्रिक्शन रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। क्या फर्क है दोनों में, मोशन होने और रिलेटिव मोशन होने में? तो ये फर्क है कि रिलेटिव मोशन मतलब दो ऑब्जेक्ट के मोशन को यहाँ कंपेयर किया जाता है। तो इसमें क्या है कि जैसे फ्रिक्शन ये नहीं चाहता कोई ऑब्जेक्ट चले ना, फ्रिक्शन ये चाहता है कि जो दो बॉडी टच में हो हमेशा टच में रहे। जैसे मान लीजिए एक बॉडी है टेन मीटर पर सेकंड से चल रही किसी डायरेक्शन में, दूसरी बॉडी भी टेन मीटर पर सेकंड से ही चल रही है, तो दोनों एक ही डायरेक्शन में एक ही मैग्नीट्यूड चल रहे हैं, देन उनका रिलेटिव मोशन जीरो है। तो रिलेटिव मोशन ना होना मतलब ये नहीं कि मोशन नहीं है, रिलेटिव मोशन ना होना मतलब वो दोनों बॉडी एक ही मैग्नीट्यूड से एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो फ्रिक्शन हमेशा चाहता है रिलेटिव मोशन ना हो, मतलब वो ये नहीं चाहता कि दोनों डिफरेंट वेलोसिटी से चलें, वो हमेशा चाहता है दोनों के दोनों सेम वेलोसिटी से चलें। मतलब अगर एक बॉडी रुक रही है तो फ्रिक्शन चाहेगा आप रुक जाओ, अगर एक बॉडी चल रही है तो फ्रिक्शन चाहेगा चल जाओ। अब जैसे देखिए हमारे हाथ पे पेंसिल है, हमारे हाथ के ऊपर ये रखिए, अब देखो फ्रिक्शन हमारे हाथ और पेंसिल के बीच जो फ्रिक्शन आएगा वो ये नहीं चाहता है कि पेंसिल ना चले, वो ये चाहेगा कि अगर हमारा हाथ चलता है, जैसे हम हाथ को आगे ले गए दोस्तों, जब हम हाथ को आगे ले जा रहे हैं, पीछे ला रहे हैं, तो आप बताइए ये ऐसे कर रहे हैं तो यहाँ जो पेन है उसको कौन चला रहा है? आंसर फ्रिक्शन चला रहा है। तो आप बताइए फ्रिक्शन क्या कर रहा है? हमारा हाथ चलता है तो पेन को चलाता है, हमारा हाथ चलता हुआ हाथ अगर रुकने की कोशिश करता है तो फ्रिक्शन उसको रोकता है।
जैसे हम ट्रेन के फ्लोर पे बैठे हैं, सीट पे नहीं, फ्लोर पे मानिए बैठे हैं दोस्तों, अगर हम ट्रेन के फ्लोर पे बैठे हैं और ट्रेन अगर चलना शुरू की तो हम भी चलना शुरू करते हैं। हमको कौन सा ट्रेन का इंजन वहां के टच करके चला रहा है, तो हमें तो फ्रिक्शन ही चला रहा है ना। तो ट्रेन चलना शुरू करती है तो हम अगर उसके फ्लोर पे बैठे हैं तो ट्रेन हमको चलाना शुरू करती है। अगर ट्रेन में ब्रेक लगाई जाती है धीरे धीरे, वो अलग बात है। जब हम मैग्नीट्यूड की बात करेंगे देन हम सीखेंगे कि इसकी भी एक लिमिट होती है कि कहाँ तक ये साथ को बनाए रखेगा। लेकिन उस विद इन लिमिट में अगर बात करें हम फ्रिक्शन के, तो अगर ट्रेन को धीरे धीरे रोका जाएगा एक्सेलरेट डी एक्सेलरेट करके, तो हम भी धीरे धीरे जो रुकते हैं ट्रेन में बैठ के, वो हमें फ्रिक्शन ही तो रोकता है। तो फ्रिक्शन मोशन का अपोज नहीं करता, वो ये नहीं चाहता मोशन ना आए, वो चाहता रिलेटिव मोशन ना आए, मतलब दोनों का मोशन अलग ना हो, इसकी ये चाहत होती है। और इसकी जो डायरेक्शन है दोस्तों, इसकी डायरेक्शन हमेशा जो कॉन्टैक्ट सरफेस होगा उसके अलोंग होगी, टेंजेंशियल मतलब अलोंग होगी। जैसे नॉर्मल कॉन्टैक्ट पॉइंट से परपेंडिकुलर होता है, वैसे friction along the contact surface होता है। चलिए इसके डायरेक्शन के क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। तो जैसा पहला क्वेश्चन, मान लीजिए यहाँ पे ये हमने एक ब्लॉक बनाया। अब ये जो ब्लॉक है मास एम है, हमने इधर से फोर्स लगाया, यहाँ mu not equal to zero है बच्चों, रफनेस होनी चाहिए फ्रिक्शन लगने के लिए। अब आप बताओ यहाँ फ्रिक्शन किधर आएगा? तो दोस्तों आप समझ रहे होंगे यहाँ जो फ्रिक्शन आएगा वो किस डायरेक्शन में आएगा दोस्तों। तो आपने इधर लगाया और ब्लॉक यहाँ पे आपको बोला गया है रेस्ट में है, तो अगर दोस्तों ये ब्लॉक रेस्ट में है, आप फोर्स इधर लगा रहे हैं, तो डन है कि फ्रिक्शन इधर आएगा, तभी तो ये नहीं चला। आपने आगे फोर्स लगाया, नहीं मूव किया, रेस्ट में है, ऐसा तो नहीं आप कुछ भी लगा दो चल देगा, क्योंकि देखो ब्लॉक क्या है, पहले रुका हुआ है ग्राउंड के टच में है, अब आप गए उस पर चलाने, तो जो फ्रिक्शन है ना उसका, उसके जीवन का पर्पज क्या है दोस्तों? तो ये जो फ्रिक्शन है ना उसके जीवन का पर्पज है, अगर हम इसको एक अपना दोस्त माने, जैसे हम आपको अपना दोस्त माने, आप अपने फ्रिक्शन को दोस्त मानिए, तो आप बताओ इसका पर्पज क्या है कि कॉन्टैक्ट बना रहे। मतलब अगर ग्राउंड नहीं चल रहा है तो फ्रिक्शन चाहेगा उस पर रखा ब्लॉक भी ना चले, तो आप जब चलाने आए तो जिधर आप चलाने, आपके फोर्स के चलाने की टेंडेंसी होगी, फ्रिक्शन उससे उल्टा आके इसको चलने से रोक देगा। अच्छा, अगले क्वेश्चन में अगर हम बात करें, मान लीजिए यहाँ एक इंक्लाइन प्लेन है, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन थीटा है दोस्तों, यहाँ एक ब्लॉक रखा है और mu not equal to zero है। आप बताओ अगर ये यहाँ रुका हुआ है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या होने वाला है? तो दोस्तों यहाँ पे आप सोचो ये रुका हुआ है तो एम जी साइन थीटा का इफेक्ट क्या चाह रहा होगा कि खींच के नीचे चला है, लेकिन क्योंकि फ्रिक्शन की चाहत क्या होती है कि जिसके टच में जो बना है अगर वो नहीं चल रहा है तो जब तक इसकी लिमिट में, इसकी रेंज में बातें रहती हैं, चलने नहीं देता। तो अगर एम जी साइन थीटा नीचे आ रहा है दोस्तों तो डन है कि यहाँ फ्रिक्शन ऊपर आएगा और इसको चलने से रोक देगा। फ्रिक्शन आएगा ना, किधर आएगा बच्चों, ऊपर आएगा और इसको चलने से रोक देगा।
यहाँ पे एफ एस नहीं लिखना चाहिए, उससे स्टैटिक हो, मैग्नीट्यूड से रिलेटेड जो बातें हैं वो बाद में करेंगे हम लोग। तो यहाँ एफ एस किधर आएगा दोस्तों, फ्रिक्शन किधर आएगा, ऊपर। तो फ्रिक्शन किधर आएगा, ऊपर। बहुत बढ़िया। अब दोस्तों देखो, मान लीजिए हमने एक ब्लॉक बनाया, यहाँ पे हमने कहा ये ब्लॉक रुका हुआ है। अब आप बताइए यहाँ फ्रिक्शन किधर आ रहा है, mu not equal to zero है, तो दोस्तों फ्रिक्शन किधर आ रहा है? तो दोस्तों यहाँ फ्रिक्शन ही नहीं आ रहा है, क्योंकि फ्रिक्शन तभी आएगा ना जब उसकी जरूरत होगी। अभी क्यों आएगा? तो यहाँ पे क्यों आया था? क्योंकि वहां पे आपने बाहर से एक फोर्स लगाया था तो चलने की टेंडेंसी आ रही थी, तो फ्रिक्शन ने आके उसको चलने से रोक दिया क्योंकि ग्राउंड नहीं चल रहा था। अब यहाँ पे जब चल ही नहीं रहा, बाहर से कोई फोर्स ही नहीं लग रहा, चलने की टेंडेंसी ही नहीं आई, तो फ्रिक्शन क्यों आएगा फालतू में टैलेंट दिखाने? यहाँ फ्रिक्शन नहीं है तो यहाँ हम लोग क्या बोलेंगे, नो फ्रिक्शन। यहाँ फ्रिक्शन ही नहीं है दोस्तों, क्योंकि बाहर से कोई फोर्स ही नहीं लग रहा जो इसको चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर हम अब आगे बढ़ें तो दोस्तों नेक्स्ट की क्वेश्चन, नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ क्या होगा, मान लीजिए हमने आपके लिए ये एक हमने इंक्लाइंड प्लेन बनाया। अब इस इंक्लाइंड प्लेन पे मान लीजिए ये ब्लॉक हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, ये मास है हमारे ब्लॉक का, और ब्लॉक किधर जा रहा है, ऊपर जा रहा है दोस्तों। Mu not equal to zero है, तो अगर हमारा ब्लॉक ऊपर जा रहा है, जाने की टेंडेंसी ऊपर है, तो आप बताइए अब ये फ्रिक्शन की रेंज से बाहर बात हो गई। हाँ, लेकिन आज भी वो चाहता होगा कि इंक्लाइंड प्लेन नहीं चल रहा है तो हमारा ये ब्लॉक भी ना चले, मतलब फ्रिक्शन आज भी इसको रोकने की कोशिश कर रहा होगा और किधर आ रहा होगा, नीचे आ रहा होगा। और दूसरी बात, यहाँ इस समय जो मोशन प्रेजेंट हो जाता है उसके बाद जो फ्रिक्शन आता है उसको हम काइनेटिक फ्रिक्शन कहते हैं। तो यहाँ फ्रिक्शन किधर आ रहा होगा, नीचे आ रहा होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग इंक्लाइन का ड्रॉ करते हैं। चलिए दोस्तों अब देखिए दूसरा, अब मान लीजिए हमारा इंक्लाइन प्लेन है यहाँ। अब ये जो इंक्लाइन प्लेन है इस पे मान लीजिए जो ब्लॉक है वो स्लिप करते हुए नीचे गिर रहा है, तो और यहाँ म्यू क्या है, mu not equal to zero है, तो यहाँ पे अगर स्लिप करते हुए नीचे गिर रहा है तो डन है कि आज भी फ्रिक्शन चाहता होगा कि ये ना चले क्योंकि इंक्लाइन नहीं चला है, तो फ्रिक्शन किधर आएगा, ऊपर आएगा, यहाँ फ्रिक्शन ऊपर आएगा। अब और देखिए दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे एक वॉल है और आपने क्या किया, एक ब्लॉक को दोस्तों यहाँ से प्रेस किया और जब आपने प्रेस किया ये ब्लॉक रुका हुआ है और यहाँ mu not equal to zero है, तो आपको क्या लगता है इस समय फ्रिक्शन क्या चाहेगा, एम जी इसको किधर लाना चाहते हैं? देखो दीवार के टच में, दीवार रेस्ट में है, तो दीवार चाहे फ्रिक्शन चाहेगा ये भी रेस्ट में रहे। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो एम जी है, यहाँ पे अगर बात करें तो एम जी किधर है दोस्तों, तो एम जी नीचे होगा, इसको खींचना चाहेगा और फ्रिक्शन चाहेगा टच बना रहे, तो इसका मतलब फ्रिक्शन कहाँ आएगा दोस्तों, ऊपर आएगा। फ्रिक्शन कहाँ आएगा दोस्तों, यहाँ ऊपर आएगा। तो इस तरह से फ्रिक्शन आके और इसको रोक देगा।
लिखा है ना रेस्ट में। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट अगर डायग्राम की बात करें तो मान लीजिए हमने आपसे कहा कि यहाँ मान लीजिए एक फ्लोर है, एक कार है, कार का हमने फ्रंट दिया, यहाँ पे ये कार का मास कैपिटल एम है, यहाँ एक स्मॉल मास एम है, कार ए से एक्सेलरेट हो रही है। आप बताओ, ऐसा कुछ बताओ कि यहाँ पे ये ब्लॉक स्लिप करके ना गिरे। Mu not equal to zero है दोस्तों। कहने का मतलब इसको विजुलाइज करिएगा, सारा खेल फिजिक्स में विजुलाइजेशन का है। धीरे धीरे जैसे हाथ है, यहाँ पेंसिल छोड़े तो स्लिप करके गिर जाएगी, लेकिन अगर यहाँ पेंसिल रख के तेजी से हाथ को भगाइए, ये देखिए आप तेजी से भगाइए तो फ्रिक्शन, पेंसिल नहीं गिरती ना। अगर आप तेजी से भगाएंगे तो आगे जो ब्लॉक रखा है उस, देखो कार खड़ी रहेगी, स्लिप करके गिर जाएगा, कार तेजी से एक्सेलरेट हो रही है, ज़्यादा एक्सेलरेशन जो भी है, जितना एक्सेलरेशन हम कर सकते हैं, तो अगर मान लीजिए ऐसी सिचुएशन हो सकती है ना स्लिप करके ना गिरे, तो आप बताओ जो ब्लॉक है इसका एमजी किधर लग रहा होगा दोस्तों? तो इसका जो एमजी लग रहा होगा वो किधर लग रहा होगा? डाउनवर्ड लग रहा होगा। तो फ्रिक्शन चाह रहा होगा, एमजी चाह रहा होगा गिर जाए, लेकिन फ्रिक्शन चाहेगा कार आगे जा रही है, कार वाई में नहीं, तो उसके टच में ही बना रहे ना, उसके रिस्पेक्ट में ना चले, तो किधर आ जाएगा? ऊपर आ जाएगा दोस्तों। और फ्रिक्शन ऊपर आके इसको रोकने की कोशिश करेगा। रेस्ट ये जो है विद रेस्पेक्ट टू कार है ना, ये with respect to car rest में, क्योंकि कार एक्सेलरेट है तो, तो साथ साथ एक्सेलरेट हो गए। अच्छा, अब इसके बाद अगर हम आगे और बात करें तो मान लीजिए यहाँ पे एक कार है हमारी, ये कार है, उसका ये व्हील है, यहाँ पे क्या किया आपने, एक ब्लॉक रखा है आपने, और ये जो है there no relative motion, no relative motion मतलब यहाँ कोई रिलेटिव मोशन नहीं है। कार हमारी किधर एक्सेलरेट हो रही आगे, और इसमें जो ब्लॉक रखा है उसमें और कार के फ्लोर में कोई रिलेटिव मोशन नहीं। अब बताइए ब्लॉक पे किधर फ्रिक्शन लग रहा है? आप बताइए कार किधर चल रही है इस समय? आगे चल रही है, तो फ्रिक्शन क्या चाहेगा, ब्लॉक भी कार के साथ साथ आगे चले, या ब्लॉक अगर कार के साथ साथ चल रहा है, कोई रिलेटिव मोशन नहीं, तो उसको चला कौन रहा है? फ्रिक्शन चला रहा है। तो आप बताइए यहाँ पे जो ब्लॉक है उस पर किधर फ्रिक्शन आएगा दोस्तों? तो जो ब्लॉक है उस पर फ्रिक्शन आगे आएगा। और थोड़ा बहुत अगर आप बात करोगे कि अगर फ्लोर ने ब्लॉक पे आगे फ्रिक्शन लगा रखा है तो ब्लॉक फ्लोर पे किधर लगाएगा? पीछे लगाएगा। या इन सारे फ्रिक्शन की जो बात करते हैं, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन से देख लेते हैं उसको। ये आ गए हमारे जैसे। अब अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएं बच्चों, मान लीजिए बहुत सारे ब्लॉक एक दूसरे के ऊपर स्लिप कर रहे हैं, तो वहां कैसे डील करेंगे? मान लीजिए यहाँ एक ब्लॉक ए है, देन यहाँ एक ब्लॉक बी है, और यहाँ पे एक ब्लॉक सी है। सही है, ये ब्लॉक सी है, यहाँ इसकी वेलोसिटी है v, इसकी है दोस्तों v by two, और इसकी है मान लीजिए टू we.
और ये सारी की सारी सरफेस रफ हैं। ये भी mu not equal to zero है दोस्तों, ये भी mu not equal to zero है और ये भी हमारा mu not equal to zero है। अब आप आराम से बताएं, अब इसमें जब एक दूसरे के ऊपर स्लिप करना शुरू कर गए तो कैसे देखते हैं बच्चों? तो अगर मान लीजिए दोस्तों ए की बात करें तो अगर या सी की बात करते पहले, अगर हम सी की बात करें तो सी को ऐसे ड्रॉ करिए। अब आप बताओ, जो टच में है वही फ्रिक्शन लगाएगा। और आपको एक ट्रिक बताते हैं कि जो फ्रिक्शन लगाएगा उस पर जाके बैठ जाइए, अगर रिलेटिव मोशन प्रेजेंट है उस पर जाके बैठ जाइए और जिस पे फ्रिक्शन पता करना उसको देखिए किधर जाता हुआ लग रहा है, जिधर जाता हुआ लगेगा उसके जस्ट उल्टा फ्रिक्शन लगेगा। तो आप जैसे बी पे बैठ गए तो आप बी पे बैठ के देखो सी किधर जा रहा है, ये बी बाई टू से जा रहा है, बी से जा रहा है, तो यहाँ बैठ के स्लो है ना, तो आप बी पे बैठ के जब सी को देखेंगे तो आपको आगे जाता दिखेगा, तो यहाँ फ्रिक्शन किधर लगेगा, पीछे लगेगा। तो सी पे जो फ्रिक्शन लगेगा ड्यू टू बी वो किधर लगेगा, पीछे लगेगा। अब अगर हम बी पे दोस्तों बात करें तो यहाँ अगर हम बी की बात करें तो बी पे कौन कौन टच में है, तो आंसर है सी और ए, तो दोनों फ्रिक्शन लगाएंगे। तो आप एक काम करो, पहले सी पे बैठ जाओ, सी पे बैठ जाओ, सी पे बैठ के बी देखो आपको किधर जाता दिखेगा, पीछे, क्योंकि सी फास्ट चल रहा है बी के कंपेयर में, तो पीछे आता दिखेगा, तो फ्रिक्शन आगे आएगा। तो यहाँ पे जो फ्रिक्शन आएगा बी पे ड्यू टू सी वो किधर आएगा, आगे आएगा। अब दोस्तों अगर आप ए के द्वारा देखो, क्योंकि ए भी टच में है, ए पे बैठ के बी देखो, ये जा रहा है टू बी से, वो बी बाई टू, तो ए पे बैठ के बी किधर देखेगा, पीछे, तो यहाँ पे फ्रिक्शन किधर आएगा, आगे आएगा। तो बी पे ड्यू टू ए आ रहा है। अब इसके बाद अगर हम ए की बात करें तो ये जो ब्लॉक ए है इसका कहाँ कहाँ से टच है, तो आंसर है ग्राउंड से टच है और बी से टच है। अब ग्राउंड पे बैठ के अगर आप ए देखेंगे तो आगे जाता दिख रहा है, तो ग्राउंड के द्वारा जो फ्रिक्शन आएगा वो किधर आएगा, पीछे आएगा। किस पे आ रहा है बच्चों, ए पे आ रहा है ड्यू टू ग्राउंड। अब अगर हम बात करें कि आप ये बताओ बी भी तो टच में, बी किधर लगाएगा, बी पे बैठ के ए देखिए, बी जा रहा है we by two से, ये जा रहा है टू we से, तो बी पे बैठ के ए देखेंगे, ए आपको आगे जाता दिखेगा तो फ्रिक्शन पीछे आएगा। तो यहाँ पे फ्रिक्शन पीछे आएगा, किस पे लग रहा है, ए पे ड्यू टू बी। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है अच्छे से, अगर आपने इसको सुना है लेक्चर तो आपने अच्छे से डायरेक्शन पे कमांड कर ली होगी, चाहे वो नॉर्मल की डायरेक्शन हो। हमने आज के लेक्चर में क्या सीखा, पहले हमने फोर्स सीखा, उसकी डेफिनेशन सीखी, पुश एंड पुल, देन हमने यूनिट के बारे में जाना, यूनिट के रिलेशन जाना कि एक न्यूटन में टेन की power five dyne, kilo weight practical unit जानी, ये वेक्टर है तो मैग्नीट्यूड डायरेक्शन, फिर डायरेक्शन को हम लोगों ने सीखा। सीखने के लिए फोर्सेस को पहले क्लासीफाई किया, कॉन्टैक्ट नॉन कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट में जो बनना शुरू हुए बच्चों, सबसे पहले नॉर्मल आया, नॉर्मल की डायरेक्शन हमने सीखी, उसमें सिंग ब्लॉक के बारे में सीखा, रॉड के बारे में सीखा, इंक्लाइन प्लेन पे सीखा, स्पीयर के बारे में सीखा, ब्लॉक के ऊपर ब्लॉक रखें, ब्लॉक के बाद ब्लॉक रखें, वो सारा सीखा। उसके बाद हम लोगों ने टेंशन की डायरेक्शन सीखी, उसमें सब कुछ सीखा हमने स्प्रिंग के द्वारा, जितना हमने मैक्सिमम क्वेश्चन हमको दिखते हैं हमारे नीट वगैरह में, वो सब सीखा हमने। देन उसके बाद हमने स्प्रिंग फोर्स के बारे में सीखा।
कि वो रिस्टोरिंग टेंडेंसी रहती है। लास्ट में हमने फ्रिक्शन के बारे में सीखा। तो बच्चों क्या करना है, हमने आज जो सीखा है आज का आज का आज ही कर लेना है और असाइनमेंट वगैरह भी सॉल्व करना है, कॉपी अच्छे से बनाना है और जो है इसको कल पे नहीं टालना है। और बच्चों रजिस्टर IIB PCB Aadhaar 3.0 think NEET think IIB।